बारत की बनी दवाईयों की विदेशों में बहुत बड़ी मांग है भारत प्रतिवश धाई करोड अमेरिकी डॉलर की दवाई केवल अमेरिका को ही नर्यात करता है भारत में दवाईयों की डिमांड का ताजा उदारण हाले में COVID-19 वारस के संक्रमण को रोकने के लिए बनाई गई भारतिय वैक्सीन का है ये वैक्सीन विश्व के लगबग 65 देशों में सप्लाई की गई है ये बात अलग है कि सरकार ने इस वैक्सीन डोस को सीमित संख्या में निश्यल के इन देशों को भेजा है लेकिन सरकार के और से जितनी डोस भेजी गई है वो उनकी जरूरत का 10 प्रतिशत है यानि उन देशों को अभी इस तरह की भारतिये वैक्सीन की 90% डिमांट और है भारतिये वैक्सीन का रिजल्ट अच्छा आ रहा है इसलिए इन देशों द्वारा बागी के 90 प्रतिशत वैक्सीन की डिमांट भारत से आ रही है जिससे भारत की manufacturer और wholesale suppliers को अच्छा खासा business मिल जाएगा इसके लावा भारत में बनने वाली अनेको दवाईयां बड़े पैमाने पर विदेशों को निरयात होती है साथ ही हमारे ही देश में भी दवाईयों की भारी खपत होती है इस business में सब्मल होने का सबसे बड़ा कारण क्या है चुकि भारत विश्व की दूसरी सबसे बड़ी आबादी वाला तेश है यहां की आबादी को देखते हुए medical supply का का काम बहुत ही बड़ा है दवाईयों और medical उपकरणों के उतबादन में भारत का विश्व की medical industry में 13 अस्थान है यह आखड़े बताते हैं कि भारत का pharmaceuticals के शेतर में कितना बड़ा मार्केट है इसके अलावा विश्व के अनेक देशों में भारत के ही विश्व के डॉक्टर अपनी सेवाई दे रहे हैं उनसे भारत के कारोबारियों को बहुत बड़ा बिजनस मिलता है इन सब को देखती हुए इस बिजनस में काफी अच्छी संभावनाई दिखती है यह बिजनस फायदी बाला है वैसे तो हर बिजनस में थूड़ा बहुत उधार चलता है लेकिन इस बिजनस की खास बात यह है कि यह बिजनस कैश पर चलता है यहां manufacturer से लेकर wholesalers तक इस बिजनस में एक खास trick अपनाते हैं वो ये है कि जो रेटेलर लेंदेन में अच्छा नहीं होता, उनको वो दवाई नहीं देते हैं जो महगी होती हैं ऐसे दुकानदारों के लिए महगी दवाओं की शॉर्टेज यानी कमी हमेशा बनी रहती हैं Wholesalers यही कहकर उनसे पल्ला जाड लेते हैं जो नकर या कम समय में पैसे का भबतान कर देता है, उनको सारी दवाईयां मिल जाती हैं उनको offers भी मिलते रहते हैं स्टेप बवान, इस तरह शुरू करें बिजनिस Medical Supply का Wholesale Business कैसे शुरू किया जाए? इस सवाल का जवाब यह है कि यह बिजनिस आम बिजनिस से थोड़ा हटकर है यह बिजनिस आम आदमी की जिंदगी मौत से जुड़ा होता है इसलिए businessman के लिए सरकार और medical क्शेतर ने कुछ खास योगिताईं और दिशा निर्देश निरधारत कर रखे हैं medical का wholesale business शुरू करने के लिए उन निरधारत योगिताओं और शर्तों को पूरा करना होता है वैसे यह business अन्य wholesale business में सबसे अच्छा है अच्छा मुनाफा देने वाला है, समाज में सम्मान भी दिलाने वाला है कई सरकारी नियम और शर्ते हैं इस बिजनस के लिए आए जानते हैं कि medical का wholesale बिजनस शुरू करने से पहले आपको किन किन शर्तों को पूरा करना होता है भारत में The Drugs and Cosmetic Act 1940, 1945 में संशोधित लगू है इसके तहट भारत में दवाईयों के निर्मार करने, वितरण करने और आयाप करने के लिए गाइडलाइन बनी हुई है Medical का बिजनस शुरू करने के लिए आपको Central Drugs Standard Control of Organization CDSCO अत्वा State Drug Standard Control Body यानि संस्था से Form 19 के देहत लाइसेंस लेना जरूरी होता है स्टेप 3 लाइसेंस के लिए योगित आएं Medical Wholesale का बिजनस शुरू करने वाले को कम से कम किसी भी मानिता प्राप्त शेक्षिनिक संस्था यानि Education Institute अत्वा किसी मानिता प्राप्त विश्यविद्याले से Pharmacy में डिग्री या पर डिप्लोमा होना चाहिए Medical के Wholesale बिजनस करने वाले को दवाईयों की सप्लाई से जुड़े कारुबार में एक साल का अनुभव भी होना चाहिए यदे आप स्वयम Pharmacist नहीं हैं तो आपको एक Registered Pharmacist को Full Time जॉब पर रखना होगा निर्धारित फॉर में आपको सारी जानकारियां भर कर एक आवेदन देना होगा इस आवेदन के साथ Wholesale बिजनसमैन को अपना नाम, पत की जानकारी देते हुए अपने हस्ताक्षर करके Wholesale Medical Business शुरू करने का उदेश भी बताना होता है Drug License के लिए मागी गई सरकारी फीज का चालान भर कर आवेदन के साथ जमा करना होता है आवेदन के साथ ही आपको निर्धारत फॉर्म में गोशन पत्र यानि Declaration फॉर्म भी जमा करना होता है आपको अपने परिसर में किये जाने वाले बिजनस का मुख्य प्लान भी बताना होगा अपने परिसर में किये जाने वाले अन्यकारेों के लिए साइट प्लान भी बताना होगा आपको अपने परिसर के अधिकार यानि मालिकाना हग या किरायदारी के दस्तावेज भी देने होते हैं Drugs and Cosmetic Act 1940 के तहर, प्रॉप्राइटर, पार्टनर, डिरिक्टर्स के फार्मसिस्ट ना होने का शपत पत्र भी देना होगा. रजिस्टर्ड फार्मसिस्ट या सक्षम व्यक्ति को फुल टाइम न्यूक्त करने का शपत पत्र भी देना होगा. यदि किसी कर्मचारी को न्यूक्त करते हैं, तो उस रजिस्टर्ड फार्मसिस्ट या फिर सक्षम व्यक्ति का न्यूक्ति पत्र देना होगा. लाइसंस लेने के बाद आपकी खानूनी कारवाई यही पर पूरी नहीं होते हैं. बलकि CDSO के निगरानी में Drug Controller General of India द्वारा न्यूक्त Farmacy Inspector से नियमित रूप से निरिक्षन भी कराना होगा. इसमें दवाईों की बिक्री, स्टोरेज और दवाईों के डिस्प्ले आदी के मानकों को बनाए रखना होता है. स्टेप फाइब यह चार काम भी करने होगे. दूसरा यह कि आपको अपने शोरूम कम गोडाउन के मालिकाना हक के कागजाप को भी सरकार के समक्ष पेश करना होगा. तीसरा यह कि आपको अपने दुकान कम गोडाम में रफ्रीजुरेटर और एसी लगाना जरूरी होगा. क्योंकि इसके बिना वाक्सीन, सेरा, इंसुलिंट, इंजेक्शन आदे को सरक्षित नहीं रखा जा सकता है. चौथा यह कि आपको अपने दुकान या गोडाम में साफसफाई का विशेश ध्यान रखना होगा. इसके आसपास भी विशेश सफाई रखनी होगी. स्टेप सिक्स, कितनी लागत आएगी? होलसेल बिजनस शुरू करने के लिए आपको किन-किन वस्तों की जरूरत पढ़ सकती है और उन पर कितना खर्च आएगा, इसको इस तरह से जाना जा सकता है. लाइसेंस और अन्यदस्तावेज लाइसेंस और रजिस्ट्रेशन फीस पर लगभग 30,000 रुपए खर्च हो सकते हैं. दुकान, शोरूम, गोदाम के लिए आपको फरनीचर, अलमारिया, एसी और रेफ्रिजरीटर पर 2-2,5 लाग रुपए तक का खर्चा हो सकता है. फार्मासिस सहित कई कर्मचारियों के भी जरूरत होगी. इस पर 1,000,000 रुपए के आसपास खर्च होगा. थोक में दवाईयां और मेडिकल उपकरण खरीदने में भी अच्छी खासी रुपए खर्च करनी होगी. इस तरह से इस बिजनस में 40-80,000 रुपए तक की लागत आएगी. Step 7, कितना मुनाफ़ा मिलेगा? इस बिजनस में मुनाफ़ा यानी लाब कितना हो सकता है? यह आपके बिजनस पर निर्भर करता है कि आप किस तरह का बिजनस करते हैं. जैसे, ब्रांडेट या अन्ब्रांडेड मेडिसन, जैनेटिक मेडिसन, ब्रांड वेल्यू मेडिसन, आपकी firm की reputation पर, ethical या unethical practice, बिना डॉक्टरी सलावाली दवाईों का business. Business के बाद आप किस तरह का wholesale business करना चाहते हैं? Medical के wholesale business के भी कई रूप होते हैं, उसी हिसाब से आपका profit तै होता है. C&F agent, यानि career and forward agent, stockist, distributor, chemist, pharmacy. यदि आप wholesaler या stockist हैं, तो आपको 6-10% का मुनाफा मिल सकता है. इसके अलावा, समय समय पर manufacturers दवारा दी जाने वाली promoters schema का भी लाब मिल सकता है. इसके अलावा, अन्य तरह के wholesale business में कंपनियों दवारा मुनाफा तैजाता है. Step 8. Expiring date से रहना होगा सतक. भारत में Drugs and Cosmetic Act 1948 की धारा B, Niam 98 की अनुसार, किसी भी दवाई को 5 वर्ष से अधिक store नहीं कर सकते. वो भी रख रखाव की दशा पढ़ने धारत करेगा. दवाई के business में business man को expiry date को लेकर हमेशा सतर रहना होगा. अपने store को लगातार चेक करते रहना होगा. उन दवाईयों को सबसे पहले बेचने की कोशिश करनी होगी, जिनकी expiry date काफी नजदीक है. इसलिए आपको अपने store में रखे दवाईयों की list बनानी होगी, या computerized कर उसकी expiry date को भी लिखना होगा. इसके चेकिंग के लिए daily एक routine work करना होगा, जिससे रोजाना ही expiry date वाली दवाईयों की जानकारी होती रहे. Step 9. क्यूं हो जाती हैं दवाई expiry? जो दवाईयां केवल registered medical practitioners दवारा लिखी जाती हैं, उनको कम मात्रा में store करना चाहिए. क्योंकि ये दवाईयां वहीं लोग खरीदने आएंगे जिने डॉक्टर लिख कर देगा. आपको उन दवाईयों पर अधिक ध्यान देना होगा जो medical store, grocery store पर आम वीमारियों में इस्तेमाल की जाती हैं, जिनने डॉक्टर की सिफारिश के बिना ही लोग खरीद लेते हैं. ऐसी दवाईयों के डिमांड काफी होती हैं, इसके अलावा विमारियों के सीजन में इस तरह की दवाईयों के डिमांड काफी बढ़ भी जाती हैं. Step 10. माल बेचने के लिए क्या क्या करें? अपना माल बेचने के लिए होलसेलर्स को लोकल क्लिनिक, प्राइवेट हॉस्पिटल, हेल्थ केर सेंटर, चैरिटी और धार्मेक और सोशल सर्विस वाले संगटनों द्वारा चलाई जाने वाले अस्पतालों से संफर्क करना चाहिए. इन सभी लोगों को ओफर्स और अन्य बेनिफिट्स का प्रलोभन भी देना चाहिए. लोकल फार्मेसी और क्लिनिक को अधिक्तम मुनाफ़े के साथ अच्छी क्वालिटी वाली दवाईयों को कम दामों पर देने से आपका बिजनेस अच्छी तरह से चल जाएगा. चोटे चोटे शेहरों और कस्वों की क्लिनिकों में ब्रैंडिट कमपनियों की अल्टरनेट प्रोडक्ट यानि दूसरे कम दामों वाले विकल्प वाली दवाईयां देने और उनसे होने वाले लाप के बारे में बताना होगा. बड़े शेहरों के मेडिकल स्टोर और क्लिन और अपकरण सप्लाई करने की प्लानिंग करनी होगी। देश भर में सरकारी और अर्ध सरकारी अस्पतालों क्लिनिकों की भरमार है। इनमें सप्लाई के लिए समय समय पर टेंडर आती निकाले जाते हैं। उनके सप्लाई करके अधिक से अधिक मुनाफ़ा कमाया जा सकता है। इसके साथ ही होलसेलर्स को चाहिए कि वो उन-उन दबाईयों के लिस्स बना लें जो स्क्षेतर में कम बिक रही हो। जबकि उसी तरह कि दूसरी कंपनी की दबा अधिक बिक रही हो। उसके लिए मैनेफाक्टर्स कंपनी पर दबाव डालना चाहिए कि वो एमार यानि मेडिकल रिप्रेजन्टेटिव रख कर सभी डॉक्टरों के पास अपनी दबाईयों का प्रचार कराए और इन डॉक्टरों को कुछ मुफ्ट सैंपल्स भी बेजे। इससे डिमांड बढ़ेगी तो होलसेलर्स का माल भी बिकेगा। स्टेप ट्वेल्फ इंपोर्ट एक्सपोर्ट के लिए करना होगा ये काप। यदे आप होलसेल के साथ विदेशों में भी सप्लाई करना चाहते हैं तो आपको उसके लिए इंडियन इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट नंबर लेना होगा। इसके बिना आप अपना इंपोर्ट या एक्सपोर्ट का कारोबाश शुरू नहीं कर पाएंगे। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, कैसे लगा आपको ये वीडियो हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं।